जिस तरह स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं range space and null space, ये दोनों क्या होते हैं। सो, मैं फर्स्ट में बता देता हूँ, मैंने linear algebra के बहुत सारे वीडियोस बना के रखा है जो कि आपको मेरे चैनल प्लेलिस्ट पर भी मिल जाएगा। मैं उस प्लेलिस्ट का लिंक जो है मैं मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर भी दे दूंगा। सो फर्स्ट देखिए, इसको स्टार्ट करते हैं range space and null space का कुछ डेफिनेशन। सो मैं इसमें ओनली डेफिनेशन आपको बताऊंगा। सो ये डेफिनेशन से आपको ये जो टॉपिक है ये आपको कम्प्लीटली भी समझ आ जाएगा। सो देखिए, let U and V be vector space over a field F. F field के ओवर you and we दोनों वेक्टर स्पेस है। इसका भी मैंने एक अलग सा वीडियो बनाया है, वेक्टर स्पेस किसे बोलते हैं। सो, इसमें दे रखा है कि आपका फील्ड के ओवर, फील्ड एफ के ओवर you and we दोनों वेक्टर स्पेस हैं। अगेन इसमें दे रखा है कि अगर कोई भी transformation T U tends to V है, ये आपका कोई भी एक मैपिंग है जो कि लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है। अगर ये जो मैपिंग लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है देन ये जो कंडीशन है लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन का ये सेटिस्फाई करता है। सो ये जो मैपिंग है लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन के जो दो दोनों कंडीशन है उनको ये सेटिस्फाई करता है। सो फर्स्ट हमारा गिवन है कि फर्स्ट हमको सपोज करना है कि you and we दोनों वेक्टर स्पेस है ओवर द फील्ड एफ में। अगेन T कोई भी एक मैपिंग है जो कि आपका लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है। नेक्स्ट देखिए, इसी मैपिंग के ओवर हम range space and null space समझेंगे। सो देखिए, फर्स्ट आपको मैं बता देता हूँ Range Space क्या होता है। आपको पता होगा कोई भी एक मैपिंग में ये जो u होता है, u से v तक है ये जो मैपिंग। सो इसमें ये जो u है ये आपका डोमेन स्पेस है, v आपका Range Space है। सो इसमें भी आपको पता लग गया होगा कि इसमें Range Space कौन सा है, ये आपका डोमेन स्पेस है, ये आपका Range Space है। सो देखिए उसको हम डिनोट कैसे करते हैं। देन द इमेज और रेंज ऑफ T, ये जो T का, ये जो T मैपिंग है इसका इमेज और रेंज हम बोल सकते हैं denoted by R T. Range space is denoted by R T. Is this set of, ये जो आर टी है Range Space है, ये किसका सेट है? Is this set of all vectors, सभी vectors beta belong to V के लिए। किसके लिए? बीटा बिलोंग टू V के लिए, where T alpha equal to beta. क्या? T alpha equal to beta, जिसमें अल्फा बिलोंग टू यू।
इसमें देखिए फर्स्ट ये जो आपका मैपिंग दे रखा है उसके ऊपर ये आपका कोई भी एक फंक्शन है, इसमें सभी अल्फा बिलोंग टू यू के लिए कोई ना कोई आपका बीटा एग्जिस्ट करेगा। सो, उन सभी बीटा का एक सेट जो होता है उनको बोलते हैं Range Space. क्या बोलते हैं? Range space. सो इसको हम आर टी से भी डिनोट कर सकते हैं। अगेन देखिए मैंने बता दिया कि ये जो Range Space क्या होता है। सो, इन सभी में आर टी जो है ये आपका रेंज सेट का जो सेट है, for alpha belong to U के लिए T alpha equal to beta, so सभी बीटा का ये सेट है, where beta belong to V. V आपका क्या है? Range Space है। नेक्स्ट देखिए null space क्या होता है। The null space of T, ये जो टी मैपिंग है उसी मैपिंग टी में null space को हम kernel ऑफ टी भी बोल सकते हैं। मैंने आपका kernel का भी एक वीडियो बनाया था, सो मैं अगेन इसमें बता देता हूँ। Null space को हम kernel भी बोल सकते हैं। So null space of T is also called as kernel of T. Again इसको कैसे डिनोट किया जाता है null space of T और kernel ऑफ टी? इसको डिनोट किया जाता है एन टी से, एन टी से इसको डिनोट किया जाता है, where T is the mapping and it is the set of all vectors alpha belong to U such that nt equal to alpha belong to U such that T alpha equal to 0 belong to V। इसमें आपको जो null space है ये किसका सेट है? ये जो आपका मैपिंग था T वो U से V तक था। सो डोमेन में ये तो आपका डोमेन स्पेस है, सो डोमेन में सभी vectors, ये जो आपका वेक्टर स्पेस है, U आपका वेक्टर स्पेस है, V भी आपका वेक्टर स्पेस है, सो उन सभी का जो एलिमेंट्स आएँगे वो भी आपका वेक्टर स्पेस होंगे। सो U के जितने भी vectors होंगे उन सभी का जो फंक्शन का वैल्यू अगर जीरो आ जाए, सो अगर मान लो इसमें अल्फा जो है ये अल्फा बिलोंग टू यू है, alpha one belong to U है, alpha two belong to U है, alpha three belong to U है, ऐसे ही तीनों alpha one alpha two belong to U है, जिसमें टी अल्फा वन का वैल्यू ये जीरो है, टी अल्फा टू का वैल्यू ये जीरो है, टी अल्फा थ्री का वैल्यू ये भी जीरो है। सो इसमें देखिए ये जो alpha one alpha two alpha three ये जो तीनों का सेट ये आपका null space हो जाएगा, क्योंकि उसी अल्फा बिलोंग टू यू के लिए आपका T alpha equal to zero है, जिसमें जीरो किसमें बिलोंग करेगा? Range Space में, भी में, इसी भी में बिलोंग करेगा। सो यू के जितने भी vectors आएँगे अगर उन सभी vectors का फंक्शन वैल्यू जीरो आ जाए, सो उसी एली जो vectors हैं उन सभी का जो सेट है उसको बोल जा, बोला जाएगा null space. क्या बोला जाएगा? Null space और kernel. सो ये था आपका Range space and null space के ऊपर जो कंप्लीट वीडियो है, सो मैंने आपको इसमें कंप्लीटली इसको बता दिया है। अगर इसमें कोई भी आपको प्रॉब्लम आए देन मुझे कमेंट करिए, मैं उसका रिप्लाई जल्दी ही दे दूंगा। So thank you students, please like and subscribe my channel. Thank you.